दोस्तों, ये है मसरूम do Pyaja. देखने में लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। ये मैंने घर पे बहुत Simple तरीके से बनाया है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं खुशी, आप सबका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Khusi Kitchen में। दोस्तों, आज हम मसरूम do Pyaja बनाएंगे। तो मसरूम do Pyaja बनाने के लिए पहले हम मशरूम को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। इसके ऊपर बहुत गंदा रहता है तो इसको हम साफ़ कर लेंगे। आप चाहे तो मशरूम के ऊपर आटा या मैदा लगा के रफ करिए तो उसका गंदा निकल जाएगा, नहीं तो दो मिनट के लिए इसको गर्म पानी में डाल के ब्लांच कर लीजिए तो इससे भी अच्छे से गंदा निकल जाता है। मैं एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए गैस पे डाल दी थी, तो आप देख रहे हैं पानी में बबल आ रहा है। पानी गर्म हो गया है तो इसमें मैं मशरूम डाल देती हूँ और मशरूम के साथ एक चम्मच हम नमक भी डाल देंगे। तो नमक डालने से अच्छे से मशरूम साफ़ हो जाएगा। तो नमक डाल के मैं मिला देती हूँ एक बार और पानी में थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। पानी में जब उबाल आ जाएगा, दो ही मिनट में उबाल आ जाएगा क्योंकि पानी हमारा गर्म है, तो एक उबाल आ जाने देते हैं। पानी में उबाल आ गया है, आप देख रहे हैं मशरूम का जो गंदा था वो पानी में आ गया है। और अब हम मशरूम को ठंडे पानी से वॉश करेंगे। अच्छे से रगड़ के मशरूम को ठंडे पानी से धो लेते हैं। जो थोड़ा बहुत गंदा और इसके ऊपर है वो भी निकल जाएगा। मशरूम को मैं ठंडे पानी से धो के और काट लेती हूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। मशरूम को मैं बढ़िया से धो के और काट ली हूँ और प्याज को भी काट के मैं रेडी कर ली। दो तरह का प्याज हमें चाहिए, मसरूम do Pyaja बना रहे हैं तो दो तरह का प्याज चाहिए। एक प्याज को आप चार टुकड़े कर लीजिए और उसको हर टुकड़ों को ऐसे खोल लीजिए। तो एक तरह का प्याज ये हो गया और एक हमें बारीक कटा हुआ प्याज चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं ये मैं बारीक काट के भी प्याज रखी हूँ। तो अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैं कढ़ाई डाल दी। अब कढ़ाई गर्म हो गया है तो इसमें मैं एक बड़ा चम्मच जितना तेल डाल देती हूँ। तेल गरम हो गया है, चारों तरफ हम कढ़ाई में मिला लेते हैं तेल को। अब हम इसमें प्याज डाल रहे हैं। ये बड़ा वाला जो प्याज मैं छुड़ा के रखी थी ना, इसको मैं डाल रही हूँ और थोड़ी देर के लिए प्याज को सौटे करेंगे। प्याज का कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, एक या दो मिनट के लिए हम इसको चलाते हैं, ये सॉफ्ट हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं प्याज हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, इसका कलर चेंज नहीं हुआ है पर सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें मशरूम डाल रहे हैं। मशरूम को भी प्याज के साथ एक दो मिनट के लिए सौटे कर लेते हैं। मशरूम हम ब्लांच करके रखे हुए हैं, इसे सौटे नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, पर सब्जी का टेस्ट अच्छा आएगा अगर आप मशरूम को भी सौटे कर लेंगे। प्याज और मशरूम हमारा अच्छे से सौटे हो गया है तो अब हम एक प्लेट में इसको निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में हम फिर से तेल डालेंगे।
एक बड़ा चम्मच जितना तेल हम फिर से कढ़ाई में डालेंगे और तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है तो अब मैं इसमें एक चम्मच जीरा डाल देती हूँ। जीरा थोड़ा सा तड़क गया है तो अब मैं इसमें थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला डाल रही हूँ। खड़ा गरम मसाला में बड़ा इलायची, छोटा इलायची, लौंग, दालचीनी और एक तेज पत्ता है, इसको मैं तोड़ के रखी हूँ। थोड़ा सा गरम मसाला को भी हम भूनेंगे तेल के साथ और जीरा के साथ, तो गरम मसाला का फ्लेवर आ जाएगा तेल में। अब इसमें हम प्याज जो बारीक काट के रखे थे उसको डाल देते हैं और प्याज को बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। प्याज हमारा भून रहा है तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए मैं दो बड़ा साइज़ का टमाटर, 10 से 12 काजू, थोड़ा सा अदरक और लहसुन रखी हूँ। इसको मैं मिक्सी के जार में रख के और अच्छा से पीस लेती हूँ। टमाटर, काजू, अदरक, लहसुन सबको मिक्सी के जार में डाल के और अच्छा सा एक फाइन पेस्ट हम तैयार कर लेते हैं। ये देखिए हमारा पेस्ट बन गया है। मैं टमाटर और काजू, अदरक, लहसुन सबको एक ही साथ पीस लेती हूँ ताकि हमारा टाइम भी बचे और कढ़ाई में तो हमें मसाला सबको एक ही साथ भूनना है, इसीलिए। इधर हमारा प्याज भी ब्राउन हो रहा है तो अब हम इसमें थोड़े सूखे मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। प्याज के साथ गरम-गरम तेल में जब आप हल्दी और मिर्ची पाउडर डालते हैं ना तो ग्रेवी वाले सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। तो ग्रेवी वाले सब्जी में पहले आप प्याज के साथ हल्दी मिर्ची पाउडर ज़रूर डालिए। हल्दी और मिर्ची पाउडर डालने से पहले मैं गैस का फ्लेम कम कर दी थी ताकि हल्दी और मिर्ची पाउडर जले ना। अब मैं इसमें मसाला जो पीस के रखी थी उसको डाल देती हूँ और अच्छे से मिला लेती हूँ। मसाला हमारा अच्छे से भून रहा है तो अब मैं इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी और मिर्ची मैं शुरू में डाल दी थी, धनिया पाउडर नहीं डाली थी, तो अब मैं धनिया पाउडर डाल दी और स्वाद अनुसार नमक डाल लेती हूँ और अच्छे से मसाले को भूनेंगे जब तक कि मसाले में तेल न छूटने लगे। अब मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ और आधा चम्मच जितना हम चीनी डालेंगे। चीनी से सब्ज़ी मीठा नहीं होगा पर सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, तो इसमें आधा चम्मच चीनी आप ज़रूर डालिएगा। टमाटर ज़्यादा डाले हैं ना तो खट्टा बैलेंस हो जाएगा। अब आप देखिए मसाला तेल रिलीज़ करना शुरू कर दिया है, तो इसका मतलब है हमारा मसाला बहुत अच्छे से भून गया है। तो अब मैं इसमें मशरूम और प्याज को जो सौटे करके रखी थी उसको डालूँगी और फिर से मसाले के साथ प्याज और मशरूम को अच्छे से भूनेंगे दो तीन मिनट के लिए। सब्जी का कलर आप देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है, जैसे हम लोग रेस्टोरेंट में जाते हैं और ऑर्डर करके खाते हैं ना, वैसा ही देखने में लग रहा है। मसाला जितना अच्छा से आप भूनिएगा उतना अच्छा सब्जी का कलर आता है।
प्याज और मशरूम डाल के मैं तीन चार मिनट के लिए और मसाले को अच्छे से भून ली हूँ। अब आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छे से हमारा मसाला भून गया है। तो अब मैं इसमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ। आपको ग्रेवी जितना पतला या गाढ़ा चाहिए उस हिसाब से थोड़ा सा पानी ज़्यादा या कम डाल सकते हैं। मिक्सी के जार में थोड़ा मसाला लगा हुआ था, उसी में मैं पानी डाल के और सब्ज़ी में डाल दी हूँ। अच्छे से मिला लेती हूँ और दो तीन मिनट के लिए और हम सब्ज़ी को ढक के पकाएंगे। सब्जी को ढकने से पहले मैं उसमें एक चम्मच कसूरी मेथी डाल रही हूँ। कसूरी मेथी को मैं तवे पे गरम करके रखी थी, इसको मैं क्रश करके और सब्जी में डाल देती हूँ। अच्छे से मिला लेंगे, फिर हम सब्जी को ढक के दो तीन मिनट के लिए पकाएंगे। इससे क्या होगा कि मसाले का फ्लेवर जो है हमारे मशरूम और प्याज में बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो मैं ढक देती हूँ। दो से तीन मिनट बाद अब आप देखिए हमारा सब्जी बनके तैयार है। सब्जी के ऊपर एकदम तेल तैर रहा है और एकदम लाल लाल सब्जी देखने में लग रहा है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं और इसको मिला लेंगे। हमारा गर्मा गर्म मशरूम दो प्याजा तैयार है सर्व करने के लिए। मशरूम दो प्याजा मैं सर्व कर रही हूँ। तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.